हेलो दोस्तो मैं हूँ अभिशेक और ये है मोटोला का नया फोन जिसका नाम है मोटोला वन फ्यूजन प्लस तो ये एक ऐसा फोन है जिसके अंदर बहुत सारे अच्छे अच्छे फीचेस आ रहे हैं स्पेसिफिकेशन के इसाफ से ये फोन काफी अच्छी प्राइस पे लॉंच हुआ है और ये फोन कंपेर होता है Poco X2 के साथ इस वीडियो में ना सिर्फ हम अंबॉक्सिंग करेंगे इस फोन की साथ इसात कंपैरिजन भी करेंगे क्विक वाला और डिटेल कंपैरिजन बाद में आएगा उसके लिए वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सस्क्राइब कर देना तो चलिए शुरुआत करते हैं अन्बॉक्सिंग के साथ और मोट्रोला वन फ्यूजन प्लस दोस्तो इससे पहले कि मैं आगे बड़ू मैं तरह का दिखता है और बॉक्स कुछ खास नहीं है बहुत जादा कोई प्रीमियम टैकेजिंग नहीं है की फीचर यहां पर लेखी गए तो आगे बढ़ते हैं फटाफट अन्बॉक्स कर लेते हैं फोन को तो फोन की टेस्टिंग कंप्लीट हो चुकी है कुछ इस तरह से अब आपको दिखाता हम वो शायद इदर उदर कहीं पड़ा है sorry for that अब अब अगेन यहां पर कुछ यूजर मैनूल्स वगरा है यह सिम इजेक्शन टूल यहां पर इसके साथ मिल जाता है आपको और उसके बाद 18W का फाफ चार्जर आपको पैकेज में मिल जाता है अब 18W का चार्जर काफी कामन हो गया मुझे लगता है और थोड़ा हाई वोटेज होता है तो जादा अच्छा रहता है लेकिन ठीक है चल जाएगा अगर हम बात करें यहां पर केबल की तो कुछ इस तरह की USB-C cable मिलती है and where is the case let me just show you the case guys case नहीं मिल रहा है sorry क्या करूँ इतने सारे phone पड़े हुए सब unboxing करना है और यहां समान पड़ा हुआ है but case कहीं खो गया है मेरे से finally phone का case मिल गया दोस्तों तो case अगर आप लगा लोगे तो थोड़ी बहुत protection मिलेगी हाला कि camera bump इतना जादा है कि case के लगाने के बाद भी camera bump यहां पर थोड़ा से ऊपर रहता है तो अगर आप किसी surface पर रखते हो तो camera का जो glass है वो थोड़ा scratch हो सकता है इस phone पे क्योंकि camera bump थोड़ा से जादा है लेकिन case से आपको एक अच्छी protection मिल जाती है इस phone पे तो फटाफाट इस phone का physical overview कर लेते हैं bottom पे आप देख सकते हैं कि USB C port मिल जाता है एक loudspeaker मिल जाता है primary microphone hole और headphone jack भी मिलता है इस तरफ आपको कोई buttons नहीं दिये गए हैं आप देख सकते हैं there is no button on the left hand side of the phone और जबके right hand side पे सारे button दिये हैं मुझे समझ में यहा है कि normally जब हम phone पकड़ते हैं तो दौनों साइट पर buttons होते हैं एक तरफ power button होता है एक तरफ volume rocker होता है लेकिन motor में सारे buttons इस तरफ दे दिये हैं तो अगर आप phone use करेंगे तो गलती से कभी आपको अगर phone switch off करना इस तरह से आप power button बजाने की मतलब आप power button प्रेस करने की बजाए volume rocker भी प्रेस कर सकते हैं गलती से और यहां पे एक और button मिलता है यह Google Assistant का button है इसको आप press and hold करेंगे तो Google Assistant जो है launch हो जाता है और यहां पे आपको volume rocker और power button मिल जाते हैं top पे आपको phone की उपर मिलता है एक camera जो की pop-up selfie camera है आप देख सकते हो और साथ-साथ यहां पे SIM tray दी गई है यह एक hybrid SIM tray है यानि कि दो SIM card और SD card आप एक साथ यूजने कर पाएंगे आप एक SIM card और SD card यूज़ कर सकते हैं या फिर dual SIM यूज़ कर सकते हैं फोन को unlock करने के बाद आप देख सकते हो कि कितना बड़िय यह viewing angles जो है वो भी ठीक ठाक है not bad bright display है और again outdoor में भी चल जाता है लेकिन थोड़ी सी brightness आपको बढ़ानी पड़ेगी और normally इस price point पे ऐसा कुछ होता ही है अब हम बात करें और चीज़ों की तो UI देख सकते हो आप बिल्कुल smooth UI है कोई भी फालतू की application यहाँ पे नहीं है एका कोई notification वगरा में कोई भी आपको spam वगरा नहीं देखेगा this is all google related notification जो की phone को setup करने के बाद आती है दोस्तो back side पर यहाँ पे आपको 4 cameras दे गए है सबसे पहला camera 64 megapixel का camera है फिर आपके पास 8 megapixel का wide angle camera है उसके बाद 5 megapixel का आपके पास macro camera है और फिर 2 megapixel का depth sensor है यहाँ पे पीछे की तरफ motorola की branding भी है साथ साथ यह fingerprint sensor भी है तो back side phone की काफी अच्छी लगती है और अगर आप closely देखेंगे तो आपको एक छोट असा हलका सा lines का texture भी देखेगा जो की काफी अच्छा लगता है हालकि इस phone की finishing को बरकरा रखने के लिए आपको case तो use करने है यह आप मान की interface और आपको बहुत सारे camera के अंदर modes मिल जाते हैं जैसे की cinemagraph mode और बाकी ultra evolution mode और spot color जिसमें आपको एक part clip color चूज कर सकते हैं तो image जो है black and white रहेगी लेकिन वह color जो है अलग से आजाएगा portrait mode भी है आपे macro mode भी है अब अच्छी बात है कि Motorola के phones में जब आप macro mode enable करते हैं तो आप ना सिर्फ macro photos ले सकते हैं आप साथ-साथ macro का video भी बना सकते हैं लेकिन जो focus है macro camera का वो इतना खास नहीं है यह video जो कि मैंने macro mode में बनाया है आप खुद देख लो कि यह macro mode में video तो अच्छा बन जाता है और photo भी आप अराम से ले सकते हैं लेकिन जो focus के issues हैं वो आपको थोड़ी बहुत दिखते रहेंगे थोड़ी थोड़ी दिर में focus जो है loose कर लेता है जो कि दुबारा से regain भी कर लेता है but that is an issue but overall quality wise अच्छा लग रहा है footage storage की बात करूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि storage 1202 भी है और Android Benchpark में मैंने इसका storage का benchmark का test किया था और storage की speed आप देख सकते हो कि read and write speed भी ठीक है 500 Mbps से नीचे है but again that's how it is इस price point पर बाकी phones भी ऐसी रहते हैं even Poco X2 में भी similar speeds है तो in terms of storage it is good if not great दोस्तो इस phone का software ज़रूर stock Android है लेकिन Motorola ने important features सारे दिये हैं जैसे कि sound के अंदर कर आप जाओगे तो audio effects में आपको अपने phone का audio adjust करने का option मिल ज सकते हो अब अच्छी बात यह है कि यह चीज आप बिना headphone jack पे headphone लगाए भी कर सकते हो so this applies to both to your headphone as well if to your loudspeaker तो sound जो है काफी अच्छी हो जाती है और इसमें bass punch जो है आप on कर सकते हो इससे आपकी sound में bass और बढ़ जाएगा और बहुत अच्छा sound experience आपको मिल जाता है तो यहा फोटो है night mode की साथ बहुत बड़ा फरक आजाता है with and without night mode खास्तोर से low light conditions में आपको इसका night mode काफी अच्छा लगेगा photo काफी bright आ जाती है और बहतर लगती है overall वीडियो की size की बात करें तो यहाँ पे आप full HD में video record कर सकते हो front camera से और अगर हम rear camera की बात करें तो rear camera में आपक 4K ultra high definition यानि की 4K resolution में video record कर सकते हो और slow motion video recording आप 120 और 240 fps पे कर सकते हो कुछ camera samples में आपको दिखा देता हूं तो यह कुछ camera samples है जो कि is phone से capture की है इस सारे camera samples low light मिले गए तो आप देख सकते हो कि कैसी clarity आपको मिल जाती है मुझे लगता है कि camera अच्छा है हाला कि colors उतने जादा sharp या फिर vibrant नहीं है बट front camera और rear camera दोनों ही ठीक ठाक है if it is not too great और देखो आप plastic phone में smudges वगरा बहुत असानी से दिखते हैं जबकि वो चीज़ नहीं होती है Poco X2 में उतना वादा हाला कि smudges यहाँ पे भी हैं but still it is better look and feel में durability में बहतर रहता है और अगर front की बात करें तो front में यहाँ पे gorilla glass पाई मिलता है यहाँ पे gorilla glass के बारे में बहतर colors आपको Poco X2 के front camera selfie में मिलेंगे यह एक rear camera sample और rear camera sample में आप खुद देख सकते हो कि जो overall color है जो dynamic range of colors है वो बहतर है आप Poco X2 की photo में तो अगर आप zoom in करोगे तो details तो दोनों में हैं लेकिन फिर भी आप देख सकते हो कि colors में कितना फरक है और सीधर अगर आप photo को zoom in भ तो colors के ममले मुझे लगता है कि they are much better on Poco X2 हालकि detail wise they are equally good both are equally good you can see तो अनों में ही अच्छी detail capture होई है form factor के साब से अगर मैं बताऊं तो ये phone थोड़ा सा भारी feel होता है 210 gram का phone है तो ऐसे में जितना इसका form factor उसके साब से थोड़ा भारी है लेकिन बड़ी battery मिल रही है 5000 mh की और उसकी विज़े से phone की thickness भी थोड़ी ज्यादा हो जाती है 9.6 mm की thickness है और आप rounded edges और phone का overall weight notice करेंग इस price segment में इसमें आपको pop-up selfie camera भी मिलता है जो कि आप देख सकते हैं कि उस तरह से आता है और जब ये बंद होता है तो हलकी से आवाज आती है जब ये खुलता है तो ये अच्छी से आवाज आती है अच्छा effect लगता है ये तो दोस्तों कैसा लगा आपको Motorola का One Fusion Plus मुझे त शुक्रिया जैहे वंदे मात्रम